Hello friends, welcome back to my channel. मैं Sneha. आज मैं आपसे कुछ adenium के बारे में बात करने वाली हूँ। adenium में क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए grafting के बाद। तो देखिए, हम दो तरह से grafting करते हैं, दो या तीन तरह से जो भी मतलब होती है grafting. तो किन grafting पे हमको क्या सावधानी रखनी चाहिए? तो जैसे जो हम टैब grafting करते हैं, टैबलेट grafting जो करते हैं, जैसे कि हम ब्रांच को लेकर के छोटी सी ब्रांच को कट करके और हम इसमें शिफ्ट करते हैं, मतलब चिपकाते हैं और फिर ऊपर से टेप से बांध देते हैं। ये होती है grafting टेप। ये देखिए, ये इस बार की टेप मेरी काफ़ी चौड़ी है, इसको मुझे लगता है दो पार्ट में कट कर लूँ। तो ये grafting टेप से हम जब बांधते हैं प्लांट को, जैसे कि आपको ये प्लांट दिखाते हैं, जैसे ये प्लांट मेरे बंधे हुए हैं, सॉरी इनको मैंने खोल दिया, ये प्लांट अभी बंधा हुआ। तो कुछ ही दिनों में, लगभग पंद्रह से बीस दिन में हमारे जो स्प्राउटिंग है वो इस तरह से निकल करके दिखने लगती है, छोटी छोटी सी। ये देखिए, इसके अंदर पॉलीथीन के अंदर आपको दिख रही होगी ना, ये बीस दिन, तीस, पच्चीस दिन में इस तरह से बीस दिन में ही ये इतना निकल आता है। उसके बाद हमको क्या करना होता है, grafting हम टेप जो होती है वो खोल देते हैं। लेकिन जब हम वी grafting करते हैं, आपको दोनों का अंतर बता दूं। grafting ये देखिए, यहाँ जब ये अच्छे से चिपक जाएगी ना तभी इसमें स्प्राउटिंग होगी। देखिए, एक साइड पे इतनी बड़ी ब्रांच हो गई, एक साइड पे छोटी है। तो जिसमें डबल ब्रांच होनी होती है ना, उसमें साथ के साथ दोनों बढ़ती हैं। जैसे ये देखिए, इसमें दोनों ब्रांच एक साथ बढ़ रही हैं। तो ये ज़्यादातर ब्रांच कभी दो बढ़ती है, कभी दो, किसी किसी में तीन ब्रांच भी हो जाती है। इनमें भी देखिए दो दो ब्रांच निकल करके आई हैं। तो ये प्लांट के ग्रोथ के ऊपर डिपेंड करता है कि प्लांट हमारा कितना हेल्दी है, उसके हिसाब से ब्रांच भी डेवलप होती है। तो इसमें भी देखिए दो निकल रही हैं। अब देखते हैं ये दोनों बढ़ पाएंगी कि नहीं बढ़ पाएंगी, लेकिन एक काफ़ी अच्छी हेल्दी है, एक छोटा सा स्प्राउट निकल रहा है। आने वाले टाइम में शायद वो बड़ा हो जाए। इस, इसका लेकिन बहुत छोटा है। ये कुछ प्लांट मैंने रिपोर्ट भी कर लिए हैं यहाँ पे देखिए। इसमें देखिए दोनों ब्रांच सेम साइज़ की हैं, सेम एक साथ बढ़ रही हैं दोनों। तो होता क्या है, जब हमारा जो नोड एरिया होता है ना वो पास पास होता है तो दोनों ब्रांच साथ में बढ़ती हैं, और जब नोड एरिया आगे पीछे ज़्यादा मतलब काफ़ी ऊपर नीचे हो जाता है तो फिर एक ब्रांच छोटी हो जाती है और दूसरी बड़ी हो जाती है। ये देखिए यहाँ पर। तो इस तरह से मैं आपको grafting, वी grafting और टैब grafting के ऊपर बात करने वाली हूँ आज, कि हमको किस टाइम पे उसको खोलना है, टैबलेट grafting जो होती है, और कितने टाइम में वी grafting को खोलना है। आज मैंने काफ़ी सारी ब्रांच खोली, मैंने खोलते हुए नहीं दिखाया, ध्यान से निकल गए नहीं, आपको खोलते हुए दिखाती कि किस कंडीशन पे हमको खोलना होता है। तो इसको हम लगभग पच्चीस दिन में, बीस पच्चीस दिन में या फिर एक महीने में खोल ही देते हैं। लेकिन इस ब्रांच को आप कम से कम डेढ़ महीना टाइम दीजिए। इसको इसलिए डेढ़ महीना टाइम देना है क्योंकि हमने ब्रांच यहाँ पे कट करके अंदर इसके इंसर्ट की होती है, और फिर टेप से हम इसको बांधते हैं। तो जब हम जल्दी इसको खोल लेंगे ना तो अब थोड़ा सा टाइम मैं और देती, लेकिन थोड़ा सा ये था कि ब्रांच ऊपर की नाजुक थी। सभी की ब्रांच जो है ना बहुत ज़्यादा नाजुक है, इसकी ब्रांच अच्छी हेल्दी है, लेकिन कुछ ब्रांच ये भी हेल्दी है। तो कभी कभी क्या होता है, ज़्यादा पतली ब्रांच होती है ना, ज़्यादा दबाव पड़ने की वजह से ख़राब हो जाती है, तो इसलिए मैंने थोड़ा जल्दी खोल लिया है। और ये देखिए, एक जो फरारी रेड और वाइट का प्लांट होता है ना, मैंने उसकी भी ग्राफ्टिंग की है। ये मेरे एक सब्सक्राइबर भाई ने मुझे प्लांट गिफ्ट किए थे, मैंने उसी की ब्रांच को, काफ़ी लंबा था उसका ये स्टेम, तो मैंने उसको प्रून करने के लिए यहाँ से कट करके और एक ब्रांच इसकी ग्राफ्ट कर ली है। आने वाले टाइम में मेरे पास अभी उसके दो प्लांट बन जाएंगे। ये देखिए सक्सेस हो चुकी है, ये भी नीचे से पत्तियाँ आ गई हैं, मतलब कि सक्सेस हो गई है हमारी सारी ग्राफ्टिंग। तो बस यही बताना था, अगर आप जल्दबाजी करेंगे ना इसको खोलने में, अब अभी आप देखेंगे ये लगभग, देखिए आपको यहाँ पे पता नहीं चलेगा कि यहाँ पे ज्वाइंट कहाँ पर से था, कहीं से दिख नहीं रहा, पूरा जुड़ चुका है। और इसमें थोड़ा सा अभी दिख रहा है, थोड़े दिन और बंधा रहता तो ये हो जाता, लेकिन मैं थोड़ा वही बताया ना, मैंने थोड़ा डर रही थी कहीं ऐसा ना हो कि सूख जाए, पर फिर भी मैंने एक महीने डेढ़ महीने तक में, मतलब एक महीने के बाद ही इनको लगभग डेढ़ महीने के लगभग ही मैंने खोला है, इतनी जल्दी नहीं खोला है, एक महीने में नहीं खोला है, उसके बाद ही खोला है। और इनको मैंने बीस बीस दिन में, पच्चीस पच्चीस दिन में खोल दिया था, बीस दिन में ही खोल दिया था इनकी ग्राफ्टिंग टेप। तो बस यही बताना था, वी ग्राफ्टिंग अगर आप करते हैं ना तो थोड़ा सा उसको टाइम दीजिए, लगभग डेढ़ महीने का, डेढ़ महीने बाद आप उसको खोल दीजिए, बहुत जल्दी नहीं खोलना रहता है, नहीं तो कभी-कभी क्या होता है ब्रांच हमारी अच्छे से चिपक नहीं पाती और कहीं पर भी थोड़ा सा, कहीं पर भी थोड़ा सा धक्का लग गया, टकरा गया तो ब्रांच आपकी निकल करके अलग हो जाएगी, ये डर रहता है। बाकी सक्सेस हो जाती है बीस दिन में, पंद्रह दिन में, टैबलेट ग्राफ्टिंग से जल्दी ये सक्सेस होती है, लेकिन थोड़ा सा उसको मजबूती मिलने के लिए थोड़ा सा टाइम देना पड़ता है। तो बस फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।